दोस्तो मैं हिदायत खान गोल्ड एचीवर चैमकेस आज इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि आप जो कुछ कर रहे हैं और चैमकेस ये दोनों में कितना बड़ा difference है और चैमकेस में जो income आप कर सकते हो क्या वो बाहर से करना possible है ये आप खुछ सोच सकते हो चैमकेस ने जो fixed income launch किया है कि per joining आपको minimum इतना मिलेगा ही मिलेगा उस minimum amount से भी आप कितनी earning कर सकते हैं ये जानते हैं तो शुरुवात आप से करते हैं कि आपने अगर एक महिने में सिर्फ 10 लोगों को भी जोईन कर दिया तो आप कितनी earning कर सकते हैं आपने एक महिने में 10 लोगों को जोईन किया minimum amount जो fixed हुआ है 10 rupees first label से अगर 10 rupees per joining मिलता है तो आपका पहले महिने का income हो जाता है 100 rupees अब ये 10 लोग भी अगर आगे एक महिने में सिर्फ 10-10 लोगों को जोईन कराते हैं तो आपकी total team हो जाती है 100 लोगों की और इन 100 लोगों से 10% के हिसाब से आपको मिलेगा यहाँ पे 2 rupees तो इसके हिसाब से आपका दूसरे महिने का income हो जाता है 200 rupees इसी तरह से तीसरे महिने में ये 100 लोग अगर 10-10 लोगों को JOIN कराने में कामियाब हो जाते हैं तो आपकी total 1000-20 लोगों की team हो जाती है और per joining 2 rupees आपको मिलता है तो आपके तीसरे महीने का income हो जाता है 2000 रूपीज इसी तरह से ये 1000 लोग अगर 10-10 लोगों को join कराने में success होते हैं आपकी support से और पूरे team के support से तो चौते महीने में आपका total team हो जाता है 10,000 लोगों का और per joining 2 रूपीज commission मिलता है अगर तो आपका fourth month का income हो जाता है 20,000 रूपीज इसी तरह से fifth month में ये 10,000 लोग अगर 10-10 लोगों को join कराने में कामियाब होते हैं तो आपकी total team हो जाती है 1,000,000 लोगों की और fifth level से 2 रूपीज पर joining मिलता है तो आपका total income पांचवे महीने का हो जाता है 2,000,000 रूपे इसी तरह से चटवे महीने में अगर ये 1,000,000 लोग 10-10 लोगों को join कराने में कामियाब हो जाते हैं तो आपकी total team हो जाती है 10,000,000 लोगों की और six level से अगर 1-1 रूपे भी इस minimum amount के हिसाब से मिलता है तो आपका total income हो जाता है six month का 10,000,000 रूपे इसी तरह से सातवे महीने में भी अगर ये 10,000,000 लोगों सिर्फ 10-10 लोगों को पूरे महीने में join कराने में success होते हैं पूरे team के support से तो आपका 7 महीने में total team हो जाता है एक करोड लोगों का और अगर एक रूपया पर joining भी आपको मिलता है minimum amount जो fix हुआ है उसके हिसाब से तो सातवे महीने का आपका जो income है वो एक करोड है तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि 7 महीने में आप एक करोड की earning कर सकते हैं सातवे महीने का जो की minimum amount fix हुआ है उसके हिसाब से भी अब total income यहाँ पर देखते हैं एक करोड 12,22,300 यह total 7 महीने की आपकी total income है अब इसको जरह हम calculate कर लेते हैं कि हमारा per month income कितना हुआ इसके हिसाब से ठीक है तो इसे हम divide करते हैं 12 month के हिसाब से अगर इस amount को हम 12 month में divide करते हैं तो per month का जो average income आ रहा है वो 16,3,150 रूपे चलिए यह हम एक साल में भी अगर नहीं कर पाए हमने यह काम करने में 2 साल लगा दिया यानि 24 महीने लगा दिया तो भी हमारी monthly average income हो रही है 9,35,191 रूपे माल लेते कि हम 2 साल में भी यह success नहीं होते हैं यह चीज करने में हमने लगा दिया 3 साल तो भी हम per month जो income ले रहे हैं यहां से ओ है 3,11,730 चलो माल लेते और हमसे काम नहीं हो पाया और हमने 4 साल लगा दिये इसी काम को करने में तो भी आप जब per month अपना average income निकालेंगे तो 2,33,797 रूपे होगा चलो यहां पे भी हम माल लेते कि हमने 4 साल में भी यह काम नहीं कर पाये हमने 5 साल लगा दिया इस काम को करने में यानि 60 महीने लगा दिये तो भी आप इस amount को divide करेंगे 60 से तो आपको 1,87,038 रूपीज पर month की income हो रही है माल लिजे आपने 5 साल में भी नहीं किया यह 6 साल लगा दिया आपने करने में तो भी 1,55,865 रूपे पर month की average income हो रही है आपने अगर यह करने में 84 months भी लगा दिये तो भी आप उसको amount को divide करेंगे तो 1,33,598 रूपीज पर month की income आपकी हो रही है तो दोस्तों आप सोच सकते हो कि जो काम 7 महीने में complete होना है अगर उस काम को करने में आप 84 महीने भी लगाते हो तो भी आपकी average income 1,33,598 से जादा होगी तो दोस्तों आप खुश सोचिए कि आप जो कुछ आज कर रहे हो वहाँ पे क्या progress है आपका और CHAMKS में आपका क्या progress है तो दोस्तों दिल से CHAMKS बिजनस को कीजिए और आप एक बार सोचिए दिल से सोचिए कि इस बिजनस में कितना power है अब यह मत सोचिए कि per joining 10 रुपे मिल रहा है या 1 रुपे मिल रहा है अब खाली यह सोचिए कि इस काम को करके आप इतने दिनों में इतना अच्छा income कर पा रहे हो तो क्या यह बाहर की दुनिया में possible है बिल्कुल नहीं सर कोई बहुत हाई फाई पोस्ट का इंसान होगा वही यह income कर पाएगा हर कोई नहीं कर पाएगा बाहर की दुनिया में लेकिन चैम कैस में हर किसी के लिए यह possible है कि यह इतनी अच्छी अर्णिंग यहां से कर पाएगा